ग्रेलू पारिवारिक, समाजिक और आर्थिक परिस्थितियों से जूचते वे आज की महिलाएं जिस सशक्त धान से आगे बढ़ रही हैं, सचमुछ ही अकत्निये हैं ये महिलाएं घर में बाल बच्चों की जिम्मेवारी, बड़े बज़र्गों की देखवाल और घर विरस्थिक के साथ साथ नौकरी पेशा और स्वोरोजगार अपना कर आत्म निर्टा की ओर बढ़ कर एक अदबुत मिसाल पेश कर लिए हैं करोना एक प्रान घातक रोग है और इससे बचाओ ही इसकी दवा है करोना एक वायरस जनित रोग है जिसने महामारी का रूप ले लिया है और समझ संसार में ये तबाही मचा रहा है यह इस रोग की शुरुआच चुखाम बुखार वा खांसी जैसे लक्षनों के साथ होती ह जो की धीरे धीरे आगे चलकर एक विक्रार रूप ले लेती है और रोगी के शुषन तंतर को बूरी तरह से ये प्रभावित करती है जिससे की आदमी की मृत्यू भी हो जाती है क्रोना से बचाओ करने में ही समझ सारी है क्योंकि यह एक संक्रमक रोग है जो बहुत तेजी से एक दूसरे में फैलता जा रहा है इस संक्रमन से गाओं भी अचुता नहीं है यह संक्रमन गाओं में भी अपने पाओं पसार चुका है इसका एक कारण तो यह भी है कि जो लोग बाहर गए हुए थे वे लोग गाओं में अधिक मात्रा में आ रहे हैं लेकिन उन लोगों काल और अध्यापन काल के जिस अनुभव को मैं आज आप से साजा करना चाहती हूं वो मेरे अनुभव पिछले लगबग दो महीने के हैं जो इस वैश्विक महामारी कोविड-19 के दोरान मैंने एक्सपीजियन्स किया और ये मैं एक महिला होने के नाते और समाशास्त्री समाशास्त्र का विद्यार्थी होने के नाते जो फील करती हूँ या जो मैंने एक्सपीजियन्स किया उस चीज़ को मैं आपके साथ आज साजा करना चाहूंगी लेकिन ज जब सारी activities खासकर college में और बाकी जगा बड़ी activities जोरो शुरू पे होती है उस वक्त शुरू हुआ तो एक कामकाजी महिला के लिए खासकर जो एक धेन और अध्यापन के कारे में जूड़ी है उसके लिए एक peak कार समय होता है लेकिन अचानक से सभी के लिए surprise था जब lockdown या बहुत सारी नई चीजे उसको देखने को मिली उसका एक routine जो हमेशा से चाती थी कि उसके पास घर के लिए समय हो परिवार के लिए समय हो वो समय उसको मिल सका क्योंकि एक महिला के पास और सभी के पास 24 गंटे है 24 गंटे में जो उसका समय का विवाजन होता है वो उसका पर्सनल समय कितना है जॉब के लिए कितना है और परिवार के लिए कितना है तो अगर उसको एक जगह कहीं समय या उसकी attention की ज्यादा ज़रूरत है तो दूसरी जगह से उसको विड्रौ करना पड़ता है अगर उसका पर्सनल समय जो है उसका वेक्तिकत जो समय है उससे वो म पहले उसको उसने बहुत इंजोई किया बहुत सारी रेसिपीज की-चन में ट्राइक You Tube से देख यूट नई रेसिपीज प्राइक घर में भी इंजोई किया लेकिन कुछ समय के बाद बहुत सारे उसके प्रभाव है उसके जीवन में आने शुरू हो गये यह आतम निर्वर्ता कोई महिलाएं एक सफर किसान बनकर कोई वाहन चालक तो कोई छोटे-छोटे लगू उद्योग जैसे सलाई, गडाई, दर्जी, बुनकर और इसके साथ साथ शिक्षा और चिकिसा के क्षेत्र में भी पूर्शों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कारे कर रही है मैं डॉक्टर निशा वर्मा आयरवेद मेडिकल आफिसर जिलाउना हिमाचल परदेश में आयरवेद विभाग में कारे रत हूँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले काफी समय से पूरा विश्व और हमारा देश करोना नामक महामारी से जूज रहा है, तथा हम सभी इस प्रियासों में लगे हुए हैं, ताकि इस महामारी से जितनी भी जानने हम बचा सकते हैं, तथा लोगों को सुरक्षित कर सकते हैं, उसके लिए हम से प्रियासरत हैं, मेडिकल स्टाफ, पुलिसबल, तथा सफाई करमचारी, सभी जितने भी लोग फ्रंट लाइन में का कर रहे हैं, आर्विद विभाग में डॉक्टर होने के नाते मुझे भी इसमें अपनी सेवाइं देने का मौका मिला, तथा, मैं खुद को खुश किसमत मानती हूं, कि मैं अपना इसमें योगदान दे सकी और देश के लिए कुछ काम आ सकी, लेकिन अंत्य खुशी हमें इल्वे स्टेशन पर हूं, या अपने ओपेडे में हूं, तो यही ध्यान रखा जाता है कि लोगों को हम जितना हो सके इस महामारी से हम बचाने का प्रयास करें, चाहे वो हम उनको समझा कर या उनको नियमों का जो इसमें नियम है, सोशल डिस्टेंसिंग है, साफ सफाई ह और जितने भी नियम हैं, उनके बारे में अवगत कराकर हम लोग इस बेमारी से निकलने के बारे में उनको प्रयास करते रहते हैं, तो मेरा सबी से अनरोद रहेगा कि जो जिसकी जो ड्यूटी है, हम मेडिकल फिल्ड से हैं, हमें जो ड्यूटी है, हम वो कर रहे हैं, आप क जैसे अभी लॉकडाउन सरकार धीरे-धीरे खोलना पड़ेगा, खोल भी रही है सरकार, तो मेरा ये गुजारिश रहेगी लोगों से, आम जंता से, कि अपना ध्यान खुद रखें, स्तरक रहें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, जो भी इसके नियम है, साफ सफाई, ब कम से कम करें. आमाजी कारेकरों में हिसा लेती हूँ, NGO's में भी काम करती हूँ, और आज की, जैसे आज इस प्रोग्राम में महिलाओं को, एक सशक्ती करण, जैसे महिला सशक्ती करण क्या होता है, महिलाओं सशक्थ हैं, और COVID-19 के टाइम में, महिलाओं की जिम्मेदारी बहुत बढ़ ग नहीं होते हैं या आपको बहुत समय तक घर में काम करना पड़ता है या बच्चों की छुटियां है या पकवान बनाने पड़ते हैं या घर की सुफाई करनी पड़ती है तो ऐसी बहुत सारी जिम्मेदारियां आपको निभानी पड़ती है खेर हमारा प्रफेशन ऐसा है कि ह हमें तो COVID-19 के समय में हमारे उपर भी एक दाइत्व बहुत जादा बढ़ जाता है क्योंकि हमें मेडिकल प्रोफेशन में होने के नाते हमें ये काम करना ही पड़ता है, अपनी ड्यूटी सो निभानी ही पड़ती है और हम इस समय अपनी ड्यूटी से पीछे नहीं हट सकते हैं अब बहुत सारी महिलाओं को आजकल परिशानी भी हो रही है डोमेस्टिक वॉयलेंस बढ़ गया है या इरिटेशन या डिप्रेशन इस तरह की सिम्टम्स भी आने शुरू हो गए है क्योंकि काफी लंबे समय से कर्फ्यू रहा या लॉकडाउन रहा या एक्टिविटीज कम हो गई है आउटलेट्स कम हो गई है पहले महिलाओं शादी समरों बगारा में जाती थी या धार्मिक कारेक्रमों में अंदरों में जाना था मैं सबको यह समझाना चाहूंगे कि देखिए जान है तो जहान है यह सब चीजें चलती रहेंगी आगे से आगे कभी भी हम इसमें शामिल हो सकते हैं और COVID-19 के बाद की जो एरा है वो हो सकता है कोई डिफरेंट हो यह यह कहें कि प्रकृतिक जो हम प्रकृति से दूर हटते जा रहे थे और हम फिर से एक बार हमें मौका मिला है कि हम प्रकृति के साथ जुडे हैं आश्चार्य की बात है कि आज की करोना जैसी महमारी के चलते भी यह महिलाएं निडर और बेवाक होकर घर, परिवार, समाज और देश की भरदूर सेवा कर रही हैं सच मुझ ही एस देश की नारी को सलाम है, ए नारी तु सच मुझ माहान है, तुझी से जमी, तुझी से आस्मान है